अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं जी तमाम viewers? Welcome to Nile kitchen. आज ही हम बना रहे हैं देगी स्टाइल मटर पुलाव, वाइट मटर पुलाव हम बनाएँगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिए ताकि तमाम नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सकें। तो जी यहाँ पे हम रेडी कर रहे हैं पुलाव। पैन ले लिया हमने, ऐड करेंगे इसमें दो बड़े टेबल स्पून ऑयल, बड़े खाने के चम्मच भी कह सकते हैं आप। इसके साथ ही इसमें ऐड कर देंगे हम चॉप की हुई प्याज, दो दरमियानी साइज़ की। तो इनको जी अब करना है हमने गोल्डन ब्राउन, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे, बहुत ज़्यादा प्याज को कलर नहीं देंगे हम, तो बिल्कुल स्लो फ्लेम आप इसके नीचे ऑन करेंगे और इनको भूनना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे जी हम प्याज को भून लेते हैं और बिल्कुल स्लो फ्लेम पे भूनेंगे, बहुत हाई फ्लेम पे मत भूनिए, प्याज डार्क हो जाएगा। तो यहाँ पे तकरीबन प्याज लाइट गोल्डन से कलर में आ चुके हैं, बहुत ज़्यादा गोल्डन भी नहीं किए हैं। इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। गरम मसाले में है वन टीस्पून ज़ीरा, चार से पाँच अदद लौंग, छः जो है हमने ब्लैक पेपर ली है, एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा इसमें ऐड कर देंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पे प्याज के साथ ही आप इसे भूनते जाएँगे। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट वन टेबल स्पून, इसको भी आप अच्छे से इसमें भूनते जाएँगे। और साथ ही यहाँ पे इसमें हम इसके बाकी भी स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम ऐड करेंगे मटर, वन कप लिए हैं हमने, बिल्कुल फ्रेश मटर हैं, बिल्कुल भी फ्रीज़र वाले मटर नहीं हैं। इसमें जी हम ऐड करेंगे यहाँ पे क्रश की हुई लाल मिर्च ऐड कर रहे हैं हम। तो आपने पाउडर वाली नहीं लेनी है, उससे कलर आएगा राइस में, तो हमें कलर नहीं चाहिए, तो हमने इसमें दड़ा मिर्च ऐड की है, जिसको जो मोटा मोटा कुटी हुई जो मिर्च होती है ना, वो पानी ऐड कर दिया इसमें वन कप। और साथ ही इसमें अब यहाँ पे जी हम ऐड करेंगे इसको टेस्ट देने के लिए इसमें हम इमली का पल्प ऐड करेंगे। तकरीबन फोर टेबल स्पून हमने इसमें इमली का पल्प ऐड करना है, इससे ज़्यादा मत ऐड करें। और साथ ही इसमें यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे नमक वन टेबल स्पून। आपको कम पसंद है तो कम भी ऐड कर लें और हस्ब ज़रूरत ऐड कर सकते हैं आप। और लास्ट में इसमें ऐड करेंगे धनिया powder one and half table spoon. और अच्छे से इसमें स्पैचला घुमाएँगे आप, मिक्स करेंगे इसे और इसे कवर कर देंगे तकरीबन 15 मिनट्स के लिए, जब तक कि जो मटर हैं वो अच्छे से पक जाएँ। तो चलें जी हम इन्हें देखते हैं 15 मिनट्स के बाद। तो तकरीबन यहाँ पे 15 मिनट्स हो चुके हैं और आप देख सकते हैं पानी ड्राई हो गया। इसे भून लेते हैं हम। मटर अच्छी तरह से कलर अपना चेंज कर चुके हैं और आपने इस तरह से इसे भून लेना है। तो यहाँ पे तकरीबन मसाला रेडी हो चुका है। तो चावलों के मुताबिक यहाँ पे पानी का पानी की पैमाइश हमने ले ली है। और यहाँ पे अरोमा देने के लिए राइस में हम लास्ट में ऐड कर रहे हैं जी सौंफ का पाउडर है तकरीबन वन एंड हाफ़ टी स्पून। और यहाँ पे इस तरह से कट के हुए टमाटर हैं और हमने फाइव ग्रीन चिलीज़ ले ली हैं। आप ऐड कर देंगे इसमें स्लाइस किए हुए टमाटर, इससे चावल का जो कलर है वो खिल के आएगा और टमाटर उसमें बहुत ही प्यारा सा लुक देंगे। लास्ट में हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं जी राइस है हमारे पास, वन कप ही इसमें हमने राइस ऐड किए हैं।
तो बहुत अच्छे वाले राइस हैं, ये सेला राइस हैं। तकरीबन चार घंटे पहले से इनको हमने भिगो दिया था। तो अब अच्छे से जी स्पैचुला इसमें हम आराम से चला देंगे इस तरह से और इन्हें तकरीबन जी हम उबाल आने तक थोड़ा सा छोड़ देंगे। इस तरह से देखिए तो कवर करते हैं इसे उबाल आने तक। तो देख सकते हैं आप यहाँ उबाल आ चुका है और पानी भी काफ़ी ड्राई हो चुका है। तो मज़ीद थोड़ा सा पानी ड्राई करते हैं ताकि हम इसे दम लगा सकें। तो आप देख सकते हैं चावल का कलर बिल्कुल वाइट है और तमाम चीज़ें इसमें बहुत ही प्यारी लग रही हैं। तो दम देंगे इसे 25 मिनट्स के लिए। तो 25 मिनट्स हो चुके हैं, आप देख सकते हैं कितने प्यारे और मज़ेदार खिले हुए चावल यहाँ पे हमारे रेडी हुए हैं। आप कलर देख सकते हैं, लेकिन स्पाइस इनमें उतना ही है, कलर चावलों का वाइट है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत इजी है और बहुत ही जल्दी से रेडी होती है। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखें, मेरे चैनल को इसी तरह लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करते रहें। तो इसे डिश आउट कर लेते हैं, आपको मैं डिश आउट करके भी दिखा देती हूँ। तो देखिए जी कितना प्यारा जो टमाटर देखें यहाँ पे कितने अच्छे लग रहे हैं इसमें, आप देखें बहुत प्यारी लुक आई है। अल्लाह हाफिज़।